हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सामान्य ज्ञान का प्रैक्टिस सेट सॉल्व करेंगे और ये प्रैक्टिस सेट का 104वां वीडियो है। अगर आप लोग पिछली प्रैक्टिस सेट की वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं और प्ले लिस्ट में आपको B.Ed entrance exam का प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिल जाएगा 2012 से लेके 2020 तक का। अगर आप लोगों को इन पेपर्स की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का जो नाम है वो है education with sahil, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दे दिया हूं, तो आप लोग लिंक के माध्यम से डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हैं और वहां से आप लोग हर एक पेपर्स की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके मन में बीएड से रिलेटेड कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी कर सकते हैं। उसके बावजूद अगर आपको उसमें सही से आपका डाउट क्लियर नहीं हो रहा है तो आप लोग इस whatsapp नंबर पे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। whatsapp नंबर हमारा है 7905632533। अगर लेट में थोड़ा रिप्लाई मिलता है तो टेंशन मत लीजिए, मैसेज का रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। तो चलिए फटाफट 50 प्रश्नों को सॉल्व करते हैं और हर क्वेश्चन का जवाब आपको देते चलना है और लास्ट में आप लोग बताइएगा कि 50 प्रश्न में से आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं। नाम स्कोर जरूर से जरूर बताइएगा। पहला प्रश्न ये है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश में अधिकतम संख्या में भाषाएं बोली जाती हैं? उस देश का नाम बताएं। ब्रिटेन, यूएसए, भारत, फ्रांस, कौन सा देश है जहां पे अधिकतम संख्या में जो है भाषाएं बोली जाती हैं? फटाफट उस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएं इस क्वेश्चन का। तो वो देश है अपना देश भारत, ठीक है। भारत देश में जो है अधिकतम संख्या में भाषाएं बोली जाती हैं। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, भारत में जो है रेडियो प्रसारण का प्रारंभ किस वर्ष हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता रहता है। तो देखिए, रेडियो प्रसारण का जो प्रारंभ हुआ था भारत में वो हुआ था 1927 ईस्वी में। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, अगर आपको 2021 में यूपी से बीएड करना है या अदर स्टेट से बीएड करना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करके रखिए ताकि हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलता रहे। जो भी यूपी बीएड की अपडेट रहेगी या बिहार b.ed entrance exam की अपडेट रहेगी, वो अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से ही सबसे पहले देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न, नई दिल्ली में स्थित संग्रहालय है, यानी कि चार यहाँ पे संग्रहालय के नाम दिए गए हैं, एक कौन सा है जो कि नई दिल्ली में स्थित है वो आपको बताना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं राष्ट्रीय संग्रहालय, ये क्या है, नई दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सूर्य मंदिर जो है स्थित है, कहाँ पे स्थित है ये आपको बताना है।
तो सूर्य मंदिर कोणार्क में, उड़ीसा के कोणार्क में है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, और सूर्य मंदिर को जो है ब्लैक पैगोड़ा के नाम से भी जानते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि ब्लैक पैगोड़ा के नाम से और किस मंदिर को जाना जाता है, तो सूर्य मंदिर आपको याद रखना है। ओके, अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, काल्डेरा संबंधित है। काल्डेरा का संबंध किससे है ये आपको बताना है। फटाफट कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर टाइप करके बताइए, काल्डेरा का संबंध किससे है। तो फ्रेंड्स काल्डेरा का जो संबंध है वो है ज्वालामुखी से। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, संविधान के अधीन निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार नहीं रहा है? शिक्षा का अधिकार, कार्य का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, जो है विधि के समक्ष समता का अधिकार, कौन सा मूल अधिकार नहीं रहा है अब? तो देखिए संपत्ति का अधिकार जो है ये मूल अधिकार अब जो है नहीं रहा है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, आय और उपभोग में किस प्रकार का संबंध है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। अब जो है आपकी वीडियोज है रेगुलर आएगी, गैप नहीं होगा, थोड़ा बिजी चल रहा था आपको पता भी होगा। तो आय और उपभोग में किस प्रकार का संबंध है? तो इसमें जो संबंध है प्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष का संबंध है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, प्रकाश की किरण को पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए किससे गुजरना होता है? कतई जहर वाला प्रश्न है। तो किससे गुजरना पड़ता है? कांच से जल पर गुजरना होता है। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन है, कॉमन क्वेश्चन है, हमारे शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां हैं? फटाफट बताएं कितनी मांसपेशियां हैं हमारे शरीर में। 656 जो है हमारे शरीर में जो है मांसपेशियां होती हैं। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, पृथ्वी के ऊपर के चार क्षेत्रों में सबसे कम ऊंचाई किसकी है? तो सबसे जो कम ऊंचाई है वो है ट्रोपोस्फीयर की। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये कॉमन क्वेश्चन है। राज्यसभा के सदस्य का निर्वाचन कितनी अवधि के लिए होता है? तो ये होता है छः वर्ष। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। स्टार लगा लीजिए इस क्वेश्चन में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न जनगणना से है कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य की जनसंख्या सबसे कम है? बच्चों वाला प्रश्न यहाँ पे लगाया गया है। तो सबसे जो है कम जनसंख्या किस राज्य की थी? सिक्किम की। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सबसे ज़्यादा तो आपको पता ही होगा उत्तर प्रदेश। ठीक है, अगर जिला का पूछ लिया जाए, ठीक है, यूपी का एग्ज़ाम है, स्टेट लेवल का एग्ज़ाम है, तो यूपी जीके से भी क्वेश्चंस आएंगे। अगर पूछ लिया जाए कि उत्तर प्रदेश का वो कौन सा ज़िला है जहाँ पे सबसे अधिक जनसंख्या है, तो वो है आपका प्रयागराज। ठीक है, प्रयागराज आपको याद रखना है। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, ग्राम पंचायतों की आय का स्रोत कौन सा है? ग्राम पंचायतों को आय का स्रोत कौन सा है आपको बताना है। तो देखिए ग्राम पंचायतों की जो आय का स्रोत है वो है मेला एवं बाजार कर, यही है स्रोत ग्राम पंचायतों का आय का। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, राज्य के नीति निदेशक तत्वों में निम्नलिखित में से किन किन प्रकार के सिद्धांत अंतर्निहित हैं? फटाफट इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताएं, किन किन प्रकार के सिद्धांत जो हैं अंतर्निहित हैं। तो देखिए इसमें जो है आर्थिक सिद्धांत हो गया, सामाजिक सिद्धांत हो गया, प्रशासनिक सिद्धांत हो गया, यानी कि ये जो तीनों सिद्धांत है ये तीनों सिद्धांत अंतर्निहित हैं नीति निदेशक तत्वों में। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा, ये सभी वाला। फ्रेंड्स आपके एग्जाम में ये सभी वाले जो क्वेश्चंस हैं अगर उसमें आपको समझ में न आए तो तुरंत आपको उपयुक्त सभी ये सभी जो भी ऑप्शन हो उसी में लगा देना है। 99% जो है वही उत्तर सही होता है। ठीक है, अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को शामिल करने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था, ये आपको बताना है। एक बार फिर से क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों को शामिल करने के पीछे मुख्य उद्देश्य क्या था? तो मुख्य उद्देश्य जो था वो था कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, किसकी उपस्थिति के कारण चूने का पानी वायु में रखने पर दुधिया हो जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। तो किसके कारण जो है चूने का पानी वायु में रखने पर दुधिया हो जाता है? कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आप लोग जब भी मेरी वीडियोस देखा करें तो आप लोग अपने पास पेन कॉपी जरूर रखा करें, क्योंकि जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं बताया करूँ तो उन क्वेश्चंस को आप लोग नोट कर लिया करें। इसलिए क्योंकि आप लोग दोबारा वीडियोस देखेंगे नहीं, इतना आपके पास समय नहीं रहेगा जब एग्जाम नज़दीक आ जाएगा। अगर आप लोग इसे थोड़ा थोड़ा नोट करते चलेंगे, जैसे 50-50 क्वेश्चंस मैं करवा रहा हूँ उसमें से 10 क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हो गए तो उसे आप लोग जैसे नोट्स में नोट कर लेंगे तो बाद में रिवीजन भी कर सकते हैं, बाद में आपको वीडियोस देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, अगला प्रश्न, चमड़ा उद्योग में पौधों से प्राप्त होने वाली किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें प्रयोग किया जाता है टैनिन का। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ब्लैक बॉडी किसकी विकिरण को अवशोषित कर सकती है? तो ब्लैक बॉडी जो है किसके विकिरण को अवशोषित कर सकती है? सभी तरंग दैर्घ्य को जो है अवशोषित कर सकती है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया?
किस भक्ति संत ने, उनका नाम बताएं। तो वो हैं रामानंद। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। रामानंद जो है अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की? तो ये किए थे स्वामी सहजानंद। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग वर्तमान में विश्वविद्यालय विकास आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई? तो इसकी जो स्थापना की गई थी वो की गई थी, कब की गई थी ये आपको बताना है, 1956 में। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को कदाचार और असमर्थता के प्रमाणित आधारों पर संसद किस तरह महाभियोग का प्रस्ताव पारित कर सकती है? तो किस तरह महाभियोग का प्रस्ताव पारित कर सकती है? संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग अपने कुल सदस्यों की संख्या के बहुमत तथा उपस्थिति एवं मतदान करने वाले सदस्यों की दो तिहाई बहुमत प्रस्ताव द्वारा जो है महाभियोग का प्रस्ताव पारित कर सकती हैं। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंग्रेजी भाषा को भारत में शिक्षा के माध्यम के रूप में आरंभ किया था, किसके द्वारा किया गया था ये आपको बताना है। इस क्वेश्चन को आप लोग अपने नोट्स में ज़रूर नोट कर लीजिएगा। तो ये जो है आरंभ किया गया था लॉर्ड मैकाले के द्वारा। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, वह कौन सा महाद्वीप है जहां एक भी ज्वालामुखी नहीं है? उस महाद्वीप का नाम बताएं। अगर आप लोग मेरी जियोग्राफी वाली क्लास देखे होंगे, रिवीजन किए होंगे, अच्छे से तैयार कर लिए होंगे, तो ये क्वेश्चंस आसानी से आप लोग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स वो है आपका जो महाद्वीप है वो है ऑस्ट्रेलिया, जहाँ पे एक भी ज्वालामुखी नहीं है। ऑप्शन जो है ए करेक्ट हुआ इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, निम्न में से कौन सा वन आधारित उद्योग नहीं है? उस उद्योग का नाम बताएं जो वन आधारित उद्योग नहीं है। तो वो उद्योग है आपका सीमेंट। सीमेंट उद्योग जो है वन आधारित उद्योग नहीं है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, भारत में परमाणु ऊर्जा कार्यक्रम का प्रारंभ कब से हुआ माना जाता है? तो ये माना जाता है 1948 ईस्वी से। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगर आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ यार एक वीडियो को लाइक कर दिया करें। उपनिषद का प्रतिपाद्य विषय है, उपनिषद का जो है प्रतिपाद्य विषय क्या है ये आपको बताना है।
मैं आपको बता दूं, जहां भी आपको समझ में ना आए, उपयुक्त सभी ये सभी दिख जाए तो 100% वही अधिकतर सही होता है, 99%, ठीक है। तो उपनिषद का जो प्रतिपाद्य विषय है वो है भारत का सामाजिक व्यवहार, हिंदू धर्म, प्राचीन भारतीय विधि, या, यानी कि ये तीनों विषय हैं। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, कोयला किस चट्टान में पाया जाता है? फटाफट बताएं, कोयला किस चट्टान में पाया जाता है? अगर आप लोग हर क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाते हैं कमेंट बॉक्स में तो आप लोग अपने माइंड में सेट कर लीजिएगा कि ये कि ये इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। और लास्ट में आप लोग अपना स्कोर बताइएगा, पेन में पेन कॉपी से लिखा करें कि मेरा ये सही था, ये सही था, ठीक है। लास्ट में बता दिया करें आप लोग हर क्वेश्चन का, जैसे आप लोग जवाब नहीं दे पाते हैं, ठीक है, बार बार टाइप नहीं करना चाहते हैं आप लोग। तो कोयला किस चट्टान में पाया जाता है? तो कोयला पाया जाता है परतदार चट्टान में। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, मोह असंबद्धता स्थित है, किसके बीच स्थित है मोह असंबद्धता? तो ये स्थित है क्रस्ट तथा मेंटल के बीच। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, विश्व में बागानी कृषि का सर्वाधिक विकास कहाँ हुआ है? फटाफट बताइए, बागानी कृषि का सर्वाधिक विकास कहाँ पर हुआ है? तो इसका जो है सर्वाधिक विकास हुआ है बागानी कृषि का, वो हुआ है दक्षिण पूर्वी एशिया में। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, धरातल के सर्वाधिक भाग पर निम्नलिखित में से किस चट्टान विस्तार पाया जाता है? किस चट्टान का जो है विस्तार पाया जाता है, ये आपको बताना है। फटाफट थर्टी वन क्वेश्चन का राइट आंसर बताएं। तो ये पाया जाता है अवसादी चट्टान का विस्तार सर्वाधिक पाया जाता है। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। अवसादी चट्टान पर जो है चट्टान का विस्तार पाया जाता है। अगला प्रश्न, विश्व में रेशम उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? सॉरी राष्ट्र, तो वो है चीन, ठीक है। रेशम के उत्पादन में जो है चीन अग्रणी है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित फसलों में से कौन सी फसल भारत में संसार के सभी देशों से अधिक होती है? उस फसल का नाम बताएं। गेहूं तो है नहीं क्योंकि गेहूं गेहूं में जो है टॉप पे चीन है, चावल भी नहीं है, चावल भी चीन है, ठीक है। गन्ना, गन्ना है आपका, ठीक है, संसार के सभी देशों से अधिक जो है भारत में होता है। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। अगर राज्य का भी पूछे तब भी आपका जो है उत्तर प्रदेश होगा, ये भी आपको याद रखना है। गहरे समुद्री गोताखोरों के श्वसन के लिए ऑक्सीजन के तनुकरण के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? Very very most important question है ये वाला। किस गैस का प्रयोग किया जाता है जो गोताखोर होते हैं पानी के अंदर जो होते हैं?
तो वो गैस है आपकी हीलियम। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इसकी स्क्रीनशॉट आप लोग जरूर से जरूर लीजिएगा। अगला प्रश्न जो कि ये भी डबल स्टार लगा लीजिए, ठीक है। आर्द्रता को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? उस उपकरण का नाम बताएं जिसे आर्द्रता को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो हाइग्रोमीटर का जो है प्रयोग किया जाता है आर्द्रता को मापने के लिए। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, क्रीम सेपरेटर में दूध में से वसा को किस कारण से अलग किया जाता है? कतई जहर वाले प्रश्न हैं आज के प्रैक्टिस सेट में जितने भी प्रश्न हैं। पीडीएफ आप लोग अच्छे से डाउनलोड कर लीजिएगा, क्वेश्चंस नोट कर लीजिएगा। अगर आपके पास कोई भी बुक नहीं है, बुक नहीं लेना चाहते हैं, ठीक है, तो आप लोग हर क्वेश्चंस को नोट किया करें, ठीक है। अगर आपके पास बुक्स वगैरह हैं, हर सब्जेक्ट की हैं, ठीक है, या गाइड हैं, तो आप लोग जो जो क्वेश्चंस को मैं इंपॉर्टेंट बताया करूँ तो उन्हीं क्वेश्चंस को आप लोग नोट करें करें, ठीक है, पूरा मत नोट करें करें। तो क्रीम सेपरेटर में दूध से वसा को किस कारण से अलग किया जा सकता है? तो वो कारण है आपका अपकेंद्री बल। अपकेंद्री बल के द्वारा जो है अलग किया जा सकता है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं, बाजार कीमत किससे संबंध होती है? तो बाजार की जो कीमत होती है वो किससे संबंध होती है? तो वो संबंध होती है अत्यधिक अल्प अवधि से। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, दक्षिण भारत के सन ग्रुप द्वारा अधिग्रहण की गई एयरवेज कंपनी कौन सी है? उस कंपनी का नाम बताएं। तो वो कंपनी है spice jet. Option C correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये जो है प्रश्न है अगला वाला, इसमें इंपॉर्टेंस ज़रूर से ज़रूर लिख लीजिएगा। अगर आप लोग नोट कर रहे हैं तो ज़रूर से ज़रूर इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा। भारत इसलिए जो है धर्म निरपेक्ष राज्य है क्योंकि इस देश में क्या है क्या नहीं है, अच्छे से ऑप्शन को देखिए फिर इसका राइट आंसर बताएं। तो देखिए जो भारत अपना देश है ये धर्म निरपेक्ष राज्य कहलाता है। क्यों कहलाता है? क्योंकि राज्य का कोई धर्म नहीं है। सभी धर्मों को जो है भारत देश अपना स्वीकार करता है, चाहे कोई भी धर्म हो, हिंदू, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, कोई भी हो, मुस्लिम कोई भी हो, सभी धर्म को जो है स्वीकार करता है, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आपके सामने है, क्लाइव को बंगाल का गवर्नर बनाया गया था, कब बनाया गया था ये आपको बताना है। तो इनको बनाया गया था सत्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सिंपल सा क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन मैं करवाया भी हूँ, ठीक है, हिस्ट्री वाली क्लास में। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था?
तो भारत के जो प्रथम गवर्नर जनरल थे वो थे William Bentinck. Option A C correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, ये भी क्वेश्चन हिस्ट्री वाली क्लास में करवाया हूँ। द्वैध शासन नीति को किसने समाप्त किया था? अगर आप लोग जियोग्राफी हिस्ट्री वाली क्लास नहीं देखें तो जाके देखिए प्लेलिस्ट में आप लोग, और उसमें जो मैं पॉइंट वाइज क्वेश्चंस करवाया हूँ तो उसको एक भी पॉइंट आपको नहीं छोड़ना है, नोट्स में अच्छी तरह से नोट कर लेना है, ठीक है। तो द्वैध शासन नीति को किसने समाप्त किया था? तो इसको समाप्त किए थे Warren Hastings. Option C correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध किसने किया था? फटाफट बताएं, अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध किसने किया था? तो इसका जो है सर्वाधिक विरोध किए थे मराठों ने। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आपके सामने है, एगमार्क किसके मानक की गारंटी है? अच्छा प्रश्न है। तो ये जो है गुणवत्ता मानक की गारंटी है एगमार्क। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, काला जार का रोगवाहक कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साइंस का ये वाला। सिकता मच्छी काला जार का रोगवाहक है। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न आपके सामने है, यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट डे से भी क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है। और मैं जब b.Ed entrance exam दिया था, इसका एग्जाम दिया था, तो उसमें जो है दो क्वेश्चंस आए थे, ठीक है। एक तो है राष्ट्रीय शिक्षा दिवस पूछा गया था जो कि 11 नवंबर को मनाया जाता है वो क्वेश्चंस, और जो है एक याद नहीं आ रहा, हाँ एच I we days पूछा गया था, बच्चों वाला प्रश्न, 1 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न, विश्व डेजर्टिफिकेशन उन्मूलन दिवस किस दिन मनाया जाता है, ये आपको बताना है। तो ये मनाया जाता है 17 जून को। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। यहाँ पे जो है विश्व का मतलब, विश्व का मतलब जो है हर कंट्रीज में ये मनाया जाता है डेटर्जीफिकेशन उन्मूलन दिवस, ठीक है। अगर अंतर्राष्ट्रीय पूछता है तो अंतर्राष्ट्रीय का मतलब ये होता है कि कुछ कुछ देशों में जो है वो मनाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, यदि किसी राज्य की विधानसभा में किसी दल को पूर्ण बहुमत नहीं प्राप्त हो तो राज्यपाल किसके अनुसार कार्रवाई करेगा? पॉलिटी का बेहतरीन प्रश्न है ये वाला। तो किसके अनुसार कार्रवाई करेगा? तो ये करेंगे स्वनिर्णय पर। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कौन सा ग्रह है जो कि सूर्य की एक परिक्रमा 88 दिनों में पूरी करता है? उस ग्रह का नाम बताएं जो अपनी परिक्रमा, सॉरी सूर्य की परिक्रमा जो है 88 दिनों में पूरा करता है, तो वो ग्रह है बुध। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, रेयान के विनिर्माण के लिए कौन सा मुख्य कच्चा माल प्रयोग किया जाता है?
तो वो है सेलुलोस। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जाते जाते बहुत ही बेहतरीन प्रश्नों से हम लोग परिचित हो रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप लोग जीके पहले किसी भी एग्जाम के लिए तैयार नहीं किए हैं तो ये क्वेश्चंस आप लोग देख लीजिए, ये क्वेश्चंस 100% पूछा जाता है, ठीक है। गिद्दा जो कि एक नृत्य है, ये किस राज्य से संबंध है ये आपको बताना है, उस राज्य का नाम बताना है। बहुत पूछा जाता है गिद्दा नृत्य जो है, तो ये है पंजाब का। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। बात हो रही पंजाब, तो पंजाब की कैपिटल भी आपको बताना चाहिए। पंजाब की कैपिटल है चंडीगढ़, हिमाचल प्रदेश की जो है कैपिटल शिमला, हरियाणा की है चंडीगढ़ और राजस्थान की है जयपुर, और जयपुर को जो है पिंक सिटी यानी कि गुलाबी शहर के नाम से भी जाना जाता है। तो फ्रेंड्स ये थे सामान्य ज्ञान के टॉप 50 क्वेश्चंस, और नीचे इसकी आंसर की भी आप लोग देख सकते हैं। जैसे आप लोग पीडीएफ से कभी पढ़ेंगे इसको तो आंसर की भी आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। काफ़ी सारे लोग कमेंट्स किया करते हैं कि हर क्वेश्चंस में आप लोग टिक लगा दिया करें, तो देखिए उसमें बहुत सारा टाइम लग जाता है, तो आप लोग थोड़ा मेहनत करा करें। और मेरी बात मानिए तो जैसे आप लोग वीडियो अभी देखे हैं तो तुरंत आप लोग पीडीएफ को ओपन करिए जाके टेलीग्राम पे, तुरंत आप लोग नोट करें, तो आपको आंसर देखने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। जब आप लोग तुरंत वीडियो देख के करेंगे तो आपको ऑटोमेटिक थोड़ा बहुत तो आंसर याद ही रहेगा और आपका रिवीजन भी हो जाएगा, ठीक है। दो बार आपका हो जाएगा तो कुछ क्वेश्चन तो आपको ऑटोमेटिक याद ही हो जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए चैनल से जुड़े रहें। चैनल को यार सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करके रख लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आपको समय समय से मिलता रहे। और UP B.Ed entrance exam तो पोस्टपोन हो ही गया है, तो जैसे ही एग्जाम डेट के बारे में इंफॉर्मेशन आएगी मैं आपको इस चैनल के माध्यम से जरूर इन्फॉर्म करूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। और ये वीडियो आपको पसंद आया हो यानी कि हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और हो सके तो आप लोग इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें ताकि वो लोग भी अपना टेस्ट दे सकें। स्टडी ग्रुप में शेयर करें, WhatsApp, Facebook. Thank you guys, मिलते हैं अगली वीडियो पे।